आ गई नई ब्याज दरें। दोस्तों, यदि आप june 2023 में फिक्स डिपॉजिट करने की सोच रहे हैं तो यह वीडियो जरूर देखें, क्योंकि आज की वीडियो में all bank new interest rate june 2023 के बारे में जानेंगे। साथ ही साथ government bank, private bank और Small Finance Bank में सबसे हाईएस्ट interest rate आपको june 2023 में कौन से बैंक दे रही है वह भी जानेंगे, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। सबसे पहले जानते हैं special fixed deposit scheme new interest rate june 2023 के बारे में। यहाँ पर हम जानेंगे सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट कौन-कौन सी बैंक दे रही है। पंजाब नेशनल बैंक 444 दिनों के लिए, बैंक ऑफ बड़ौदा 399 दिनों के लिए, कैनरा बैंक 444 दिनों के लिए, इंडियन बैंक 400 दिनों के लिए और इंडियन ओवरसीज बैंक 444 दिनों के लिए ज़्यादा इंटरेस्ट दे रही है जनरल और सीनियर सिटीजन्स को। जनरल को 7.25% और सीनियर सिटीजन्स को 7.75% का इंटरेस्ट इन सभी बैंकों में आपको मिल जाता है। इसके बाद नंबर आता है यूको बैंक का, जिसमें जनरल को 7.20% और सीनियर सिटीजन्स को 7.70% का इंटरेस्ट मिलता है 666 दिनों के लिए special fd scheme में। State Bank of India, Punjab Sind Bank, Central Bank, Bank of India और यूनियन बैंक भी क्रमशः आपको 7.10% से लेकर 7.60% तक का इंटरेस्ट आपको special fd में मिल जाता है। अब बात करते हैं प्राइवेट बैंकों की। प्राइवेट बैंक में june 2023 में सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट आपको लॉन्ग टर्म के लिए fd यदि आप करते हैं तो बंधन बैंक 600 दिनों के लिए, डीसीबी बैंक 700 दिनों के लिए, जनरल को 8% और सीनियर सिटीजन्स को 8.5% का इंटरेस्ट दे रही है। वहीं आरबीएल बैंक 15 महीनों से लेकर 24 महीनों की fd में जनरल को 7.80% और सीनियर सिटीजन्स को 8.30% का इंटरेस्ट दे रही है। इसके बाद जनरल को 7.75% और सीनियर सिटीजन्स को 8.25% का इंटरेस्ट मिल रहा है इन तीन प्राइवेट बैंकों में। इंडसइंड बैंक में आपको 1 साल से लेकर 2 साल तक के लिए fd करना होगा। यस बैंक में 18 महीनों से लेकर 36 महीनों तक आपको fd करना होगा, जबकि IDFC Bank में पाँच सौ उनचास दिन से लेकर 3 साल तक की fd के लिए आपको 7.75% से लेकर 8.25% का इंटरेस्ट मिल जा रहा है। वहीं City Union Bank, ICICI Bank और HDFC Bank 7.50% से लेकर 7.75% तक का इंटरेस्ट आपको इन सभी बैंकों में भी मिल जाता है। चलिए अब जानते हैं Small Finance Bank में सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट कौन से बैंक दे रही है। Small Finance Bank में यदि आप लॉन्ग टर्म के लिए fd करते हैं तो आपको अच्छा खासा इंटरेस्ट भी मिल जा रहा है। नॉर्थ ईस्ट की बात करें तो 1111 दिनों के लिए जनरल को 8% और सीनियर सिटीजन्स को 8.75% का इंटरेस्ट दे रही है। एयू स्मॉल बैंक 2 साल से लेकर 3 साल की fd में जनरल को 8% और सीनियर सिटीजन्स को 8.5% का इंटरेस्ट दे रही है। वहीं उत्कर्ष बैंक 1000 दिनों से लेकर 1500 दिनों के लिए जनरल को 8.25% और सीनियर सिटीजन्स को 8.85% का इंटरेस्ट दे रही है। उज्जीवन Small Finance Bank में 560 दिनों के लिए जनरल को 8.25% और सीनियर सिटीजन्स को 8.75% का इंटरेस्ट दे रही है। जाना Small Finance Bank की बात करें तो तीन दिनों से लेकर दो साल तक की एफडी में जनरल को साढ़े आठ परसेंट और सीनियर सिटीजन्स को नौ परसेंट का इंटरेस्ट दे रही है। इक्वेट्स Small Finance Bank की बात करें तो आठ सौ अट्ठासी दिनों के लिए जनरल को साढ़े आठ परसेंट और सीनियर सिटीजन्स को नौ परसेंट का इंटरेस्ट दे रही है। Small Finance Bank की बात करें तो दो साल से लेकर तीन साल की एफडी में जनरल को साढ़े आठ परसेंट और सीनियर सिटीजन्स को नौ परसेंट का इंटरेस्ट दे रही है। फिनकेयर Small Finance Bank की बात करें तो एक हज़ार दिनों की एफडी में जनरल को 8.51 परसेंट से लेकर सीनियर सिटीजन्स को 9.11 परसेंट का इंटरेस्ट मिल रही है। यदि दोस्तों सभी बैंकों की तुलना interest rate के कंपैरिजन से की जाए तो सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट Small Finance Bank ही दे रही है। Small Finance Bank में सूर्योदय Small Finance Bank में यदि आप इन्वेस्ट करते हैं पाँच साल से लेकर दस साल के लिए तो जनरल को 9.10 परसेंट से लेकर सीनियर सिटीजन्स को 9.60 परसेंट का इंटरेस्ट मिल रहा है। वहीं यूनिटी Small Finance Bank में एक हज़ार एक दिनों के लिए यदि आप एफडी करते हैं तो जनरल को 9 परसेंट और सीनियर सिटीजन्स को साढ़े नौ परसेंट का इंटरेस्ट भी मिल जा रहा है। तो दोस्तों ये थी भारत की कुछ चुनिंदा बैंक जिसमें आपको सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट june 2023 में मिल रहा है। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, यदि कुछ पूछना हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें। वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thanks for.